हेलो व्यूअर्स, हम कर रहे हैं कक्षा-9वी हिंदी की वार्षिक परीक्षा का पेपर हल कर रहे हैं इसको हम, और ये एक modal paper है और इसी तरह से आपके एग्जाम में भी पेपर आने वाला है, आपको इसी तरह से हल करना है। तो प्रश्न नंबर 16 तक के सारे प्रश्न हमने हल कर लिए थे। आज हम प्रश्न नंबर 17 करेंगे, जहां से तीन-तीन नंबर वाले प्रश्न शुरू होते हैं। यदि आपने इसके पहले वाले प्रश्नों का वीडियो नहीं देखा हो तो चैनल के प्लेलिस्ट पर उपलब्ध है और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे रखी है, उसी के अनुसार आप कर लीजिए, जिससे कि आप आसानी से वार्षिक परीक्षा का पेपर भी हल कर सको। तो प्रश्न नंबर 17 है, दिए गए शब्दों का वाक्य में प्रयोग करें। तो इन शब्दों का वाक्यों में प्रयोग करना है। शब्द दे रखे हैं अंतरिक्षयान, यात्री, उड़ान, और इसके अथवा में भी प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों की संधि विच्छेद कीजिए। यहाँ पर शब्द है स्वागत, नारीश्वर और पावक। तो हम यहाँ पर ऊपर वाला प्रश्न करेंगे, दिए गए शब्दों का वाक्य में प्रयोग करें। तो इसको हल करते हैं। तो यहाँ पे जो शब्द था पहला अंतरिक्षयान, इसका वाक्य में प्रयोग हम कर सकते हैं। आज हमने एक अंतरिक्षयान देखा, आज हमने एक अंतरिक्षयान देखा, या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हो कि मैं अंतरिक्षयान चलाना चाहता हूँ। ठीक है, इस प्रकार से भी हम लिख सकते हैं, आप अपने अनुसार भी वाक्य बना सकते हो। अगला शब्द था यात्री, तो इसका वाक्य में प्रयोग होगा सारे यात्री अपनी जगह पर बैठ जाएं। उड़ान, इसका वाक्य में प्रयोग होगा विमान उड़ान के लिए तैयार है। तो इन शब्दों का वाक्य में प्रयोग अपने अनुसार भी हम कर सकते हैं। इसके बाद जो अगला प्रश्न है, दिए गए शब्दों से कहानी निर्माण कीजिए। तो यहाँ जो शब्द दे रखे हैं इनसे एक कहानी बनानी है। शब्द है झील, पक्षी, पेड़ पौधे, तितली, बरसात, बर्फबारी, मौसम, नदी, पत्थर, मिट्टी और सूरज। इन शब्दों से एक वाक्य बनाना और इसके अथवा में दे रखा है, कल्पना कीजिए कि आप मंगल ग्रह पर हैं। सरल शब्दों में अपनी कल्पना को कलमबद्ध कीजिए। तो यहाँ आपको अपने अनुसार लिखना है, अपनी सोच से, कि यदि आप मंगल ग्रह पर जाओगे तो आपकी कल्पना किस प्रकार से रहेगी। आप लिख सकते हो कि मैं मंगल ग्रह पर, यहाँ पर लिखा है कि आप मंगल ग्रह पर हैं, तो आप लिखोगे कि मैं मंगल ग्रह पर हूँ। यहाँ का वातावरण पृथ्वी के वातावरण से बहुत ही अलग है। यहाँ पर गुरुत्वाकर्षण बल नहीं होने के कारण मैं चल भी नहीं सकता हूँ और यहाँ भोजन हमें तरल अवस्था में लेना पड़ता है। यहाँ ऑक्सीजन की बहुत अधिक कमी है। मंगल ग्रह पर जीवन बहुत मुश्किल है। और इस प्रकार से आप अपनी कल्पना से लिख सकते हो। इसके बाद अगला प्रश्न है, महाकाव्य और खंड काव्य में अंतर लिखिए अथवा वीर रस की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए। तो दोनों ही बहुत आसान है। हम लिखेंगे ऊपर वाला महाकाव्य और खंड काव्य में अंतर लिखिए।
इसका उत्तर होगा महाकाव्य और खंड काव्य। महाकाव्य में हम लिखेंगे महाकाव्य का कथानक विस्तृत होता है, जबकि खंड काव्य में लिखेंगे खंड काव्य का कथानक संक्षिप्त होता है। दूसरा अंतर है, इसमें मुख्य कथा के साथ साथ सहायक कथाएं भी होती है। महाकाव्य में मुख्य कथा के साथ साथ सहायक कथाएं भी होती है, जबकि खंड काव्य में इसमें एक ही मुख्य कथा होती है। इसके बाद जो तीसरा अंतर है वह है इसमें पात्रों की संख्या अधिक होती है, जबकि इसमें पात्रों की संख्या कम होती है। तो क्योंकि महाकाव्य का कथानक विस्तृत होता है, यह बड़ा होता है, इसलिए इसमें पात्रों की संख्या अधिक होती है, जबकि खंड काव्य में कथानक संक्षिप्त होता है, इसलिए इसमें पात्रों की संख्या कम होती है। तो इस प्रकार से इसका उत्तर आएगा। इसके बाद जो अगला प्रश्न है, हरिशंकर परसाई अथवा मुंशी प्रेमचंद जी का साहित्यिक परिचय निम्न बिंदुओं पर लिखिए। दो रचनाएं, भाषा, शैली और साहित्य में स्थान। तो इसका उत्तर होगा, हम मुंशी प्रेमचंद का साहित्यिक परिचय लिखेंगे तो सबसे पहले रचनाएं, रचनाएं में हम लिखेंगे रंगभूमि, सेवा सदन और गोदान। भाषा शैली में सबसे पहले भाषा लिखेंगे। मुंशी प्रेमचंद जी की भाषा के दो रूप प्राप्त होते हैं। प्रथम वह रूप जिसमें संस्कृत भाषा के तत्सम शब्दों का बाहुल्य है और दूसरा वह रूप जिसमें उर्दू, संस्कृत और हिंदी के व्यवहारिक शब्दों का प्रयोग किया गया है। उनकी भाषा सरल, सहज और मुहावरेदार प्रभावशाली है। शैली में हम लिखेंगे प्रेमचंद जी विषय और भावों के अनुरूप शैली का प्रयोग करते हैं। उनके साहित्य में मुख्य रूप से पांच शैलियों का प्रयोग हुआ है: वर्णनात्मक, विवेचनात्मक, मनोवैज्ञानिक, हास्य व्यंग प्रधान और भावात्मक शैली। इसके बाद है साहित्य में स्थान। हिंदी साहित्य के उपन्यास सम्राट, युग प्रवर्तक कहानीकारों में प्रेमचंद जी का विशिष्ट स्थान है। आपने आधुनिक हिंदी साहित्य जगत में कहानी कला को अग्रणी स्थान प्रदान किया है। तो इस प्रकार से यदि हम लिखेंगे तो हमें पूरे अंक प्राप्त होंगे। एक बार फिर से देख लेंगे। प्रेमचंद या मुंशी प्रेमचंद एक ही नाम है। इनकी रचनाएं हैं रंगभूमि, सेवा सदन, गोदान। भाषा है प्रेमचंद जी की भाषा के दो रूप प्राप्त होते हैं। प्रथम वह रूप जिसमें संस्कृत भाषा के तत्सम शब्दों का बाहुल्य है और दूसरा वह रूप है जिसमें उर्दू, संस्कृत और हिंदी के व्यवहारिक शब्दों का प्रयोग किया गया है। उनकी भाषा सरल, सहज और मुहावरेदार प्रभावशाली है। शैली में है प्रेमचंद जी विषय और भाव के अनुरूप शैली का प्रयोग करते हैं। उनके साहित्य में मुख्य रूप से पांच शैलियों का प्रयोग हुआ है: वर्णनात्मक, विवेचनात्मक, मनोवैज्ञानिक, हास्य व्यंग प्रधान और भावात्मक शैली आदि।
साहित्य में स्थान है हिंदी साहित्य के उपन्यास सम्राट, युग प्रवर्तक कहानीकारों में प्रेमचंद जी का विशिष्ट स्थान है। आपने आधुनिक हिंदी साहित्य जगत में कहानी कला को अग्रणी स्थान प्रदान किया है। इसके बाद जो अगला प्रश्न है वह एक निम्नलिखित गद्यांश की व्याख्या संदर्भ प्रसंग सहित लिखिए। तो संदर्भ प्रसंग सहित व्याख्या का अलग से वीडियो बनेगा, जिसमें संदर्भ प्रसंग सहित व्याख्या गद्यांश की और पद्यांश की दोनों ही करेंगे, सारी ही इम्पोर्टेंट हम कर लेंगे, जिससे कि हमारे एग्जाम में सारी ही व्याख्या सही हो। इसके बाद जो अगला प्रश्न है वह है कहानी एवं उपन्यास में अंतर लिखिए अथवा एकांकी एवं नाटक में अंतर लिखिए। तो ये अंतर हम लिखेंगे। तो कहानी और उपन्यास में अंतर, कहानी छोटी होती है जबकि उपन्यास बड़ा होता है। कहानी में एक घटना का वर्णन होता है जबकि उपन्यास में अनेक घटनाओं का वर्णन होता है। कहानी में कम पात्र होते हैं जबकि उपन्यास में अधिक पात्र होते हैं। अगला है कहा परीक्षा प्रेमचंद द्वारा लिखित कहानी है जबकि गोदान प्रेमचंद द्वारा लिखित उपन्यास है। तो बहुत ही आसान है यह। इसके बाद जो अपठित गद्यांश है वह निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर लिखिए, यह प्रश्न है। और अपठित गद्यांश का एक वीडियो चैनल पर पहले ही आ चुका है, जिसमें दो गद्यांश के द्वारा हमने यह भी समझा था कि अपठित गद्यांश को हमें किस तरह से हल करना है। इसमें कुछ भी याद करने की आवश्यकता नहीं होती, केवल जो गद्यांश परीक्षा में आएगा उसी को पढ़ के आपको इसके उत्तर देने होते हैं। इससे आपको पूरे में से पूरे अंक प्राप्त हो जाएंगे। पूरी विधि हमने समझी थी। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा हो तो चैनल पर देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे रखी है। यहाँ पर गद्यांश दे रखा है, एकल परिवारों के चलन से मित्रता का महत्व और अधिक बढ़ा है। संयुक्त परिवारों के अभाव में विपरीत परिस्थितियां मित्रता की मांग करती है। क्योंकि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, अतः उसके सामाजिक विकास में मित्र की अहम भूमिका है। परिचित तो बहुत होते हैं पर मित्र बहुत कम हो पाते हैं, क्योंकि मैत्री एक ऐसा भाव है जिसमें प्रेम के साथ समर्पण और त्याग की भावना मुख्य होती है। मैत्री में सबसे आवश्यक है परस्पर विश्वास। तो यह गद्यांश दे रखा है। इसके बाद यहाँ नीचे प्रश्न है, उपयुक्त गद्यांश का शीर्षक लिखिए। तो यहाँ से हमें शीर्षक ढूंढना है। मतलब शीर्षक का मतलब यह होगा कि यह गद्यांश किस विषय पर लिखा हुआ है। शीर्षक हमेशा छोटा होता है, एक या दो शब्दों में। तो इस गद्यांश को एक या दो बार यदि हम पढ़ लेते हैं तो हमें यह समझ में आ जाता कि गद्यांश का विषय क्या है। तो पूरा ही गद्यांश जो है मित्रता पर लिखा गया है। ठीक है, गद्यांश का जो शीर्षक है मित्रता का महत्व हम लिख देंगे। ठीक है, मित्रता का महत्व यही इस गद्यांश का शीर्षक हो जाएगा। इसके बाद है दूसरा प्रश्न, मित्रता का महत्व अब क्यों बढ़ गया है? मित्रता का महत्व अब क्यों बढ़ गया है?
तो इसका उत्तर होगा यहाँ से जो पहली लाइन है, एकल परिवारों के चलन से मित्रता का महत्व और अधिक बढ़ा है। ठीक है, पहली लाइन में इसका उत्तर आ गया है, एकल परिवारों के चलन से मित्रता का महत्व और अधिक बढ़ा है। इसके बाद है उपयुक्त गद्यांश का सारांश लिखे। तो सारांश जो इसकी मुख्य मुख्य लाइनें है वही इसका सारांश होगी। इसको हम अपनी भाषा में भी लिख सकते हैं, अपने शब्दों में। तो हम इसको लिख सकते हैं, एकल परिवारों के चलन से मित्रता का महत्व बढ़ गया है। संयुक्त परिवारों के अभाव के कारण मनुष्य को मित्रता की आवश्यकता होती है। उसके सामाजिक विकास में भी मित्रों का बहुत ही महत्व होता है। और मैत्री के लिए सबसे जो आवश्यक तत्व होता है वह है परस्पर विश्वास, समर्पण और त्याग की भावना। तो इस प्रकार से यदि हम लिख देंगे इसका सारांश कुछ एक या दो लाइनें मिलाकर, जैसे दो लाइनें मिलाकर हम एक लाइन में भी लिख सकते हैं, तो हम वैसे लिख देंगे मुख्य लाइन उसकी। तो इस प्रकार से यदि हम लिखेंगे तो यह अपठित गद्यांश बिल्कुल सही होगा, हमें पूरे अंक प्राप्त होंगे। के बाद अगला प्रश्न है, अपने प्राचार्य महोदय को स्थानांतरण प्रमाण पत्र प्राप्त करने हेतु पत्र लिखिए। तो जो पत्र एग्जाम में आपके आने वाले हैं कक्षा नौवीं के, वह प्रार्थना पत्र वाला वीडियो भी आ चुका है चैनल पर और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे रखी है। इसके अथवा में है अपने मित्र को जन्मदिन पर बधाई पत्र लिखिए। तो जो पत्र एग्जाम में आने वाले हैं उसका भी अलग से वीडियो बना था, वह भी आप देख सकते हो। प्रार्थना पत्र और पत्र आपके एग्जाम में कौन कौन से आने वाले हैं और इसके साथ ही आप यदि वो वीडियो देख लोगे तो आपको आपको पत्र लिखना भी आ जाएगा और प्रार्थना पत्र लिखना भी आ जाएगा। इसके बाद है निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध लिखिए। तो निबंध निबंध के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है, वहां से आप निबंध देख सकते हो और निबंध की तैयारी कर सकते हो। तो इसी प्रकार आगे हम हिंदी विषय की संपूर्ण तैयारी करने वाले हैं, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और तीन और चार नंबर के प्रश्न भी करेंगे। तो इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए कक्षा नौवीं की संपूर्ण तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।